Hey guys, back again my new video. तो गाइस आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Vivo Y hundred phone में किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कैसे करें। गाइस अगर आप भी अपने फ़ोन में किसी भी एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हैं तो मैं आपको सेटिंग के जरिए बता रहा हूँ अपने फ़ोन में किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कैसे करेंगे। या फिर गाइस अगर आपने कोई एप्लीकेशन हाइड कर दिया, अगर आप उसको हाइड करके यूज करना चाहते हैं, यूज नहीं कर पाते हैं, ये भी मैं आपको सेटिंग के जरिए बताऊंगा एप्लीकेशन को हाइड करके यूज कैसे करते हैं। या फिर अगर आपने एप्लीकेशन को हाइड कर दिया, उसको अनहाइड करना चाहते हैं, अनहाइड भी गाइस बिल्कुल कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारे फोन में यहाँ पे व्हाट्सअप दिख रहा है, ठीक है। व्हाट्सअप को हम हाइड करके बिल्कुल आपको दिखा रहे हैं। आपको देखिए पहले अपने फोन की सेटिंग ओपन कर लेना है। सेटिंग जब गाइस ओपन करेंगे, नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना थोड़ा सा, आपको मिलेगा यहाँ पे सिक्योरिटी का ऑप्शन, इस पर गाइस क्लिक कर लेना, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, आपको मिलेगा प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन, यहाँ पर गाइस क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको मिलेगा एंटर your privacy password. तो जो आपने इसका पहले से कोई पासवर्ड बनाया उसको ऐड कर लेना। अगर आप नहीं बनाए पहले से कोई पासवर्ड तो आपको यहाँ पे न्यू पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा, नया पासवर्ड भी गाइस आप यहाँ पे बना सकते हैं। तो हम देखिए अपने फोन में ओल्ड पासवर्ड ऐड करते हैं, ठीक है। ओल्ड पासवर्ड हमने कैसे यहाँ पे ऐड किया, कुछ आपको ऐसा इंटरफेस आएगा, आपको मिलेगा ऐप हाइडिंग का ऑप्शन, यहाँ पर गाइस क्लिक कर लेना है। क्लिक करेंगे आपके फोन में जितने भी एप्लीकेशन है सभी एप्लीकेशन खुल के ओपन हो जाएंगे। जो एप्लीकेशन आपको हाइड करना सिंगल एक्सेस को इनेबल कर देना, ठीक है। इनेबल कर देंगे एप्लीकेशन हाइड हो जाएगा। अगर आप इसको ऑफ करेंगे तो एप्लीकेशन अनहाइड भी हो जाएगा। हम देखिए इसको ऑन करते हैं, ऊपर आना, स्क्रॉल करके आपको यहाँ पे एक मिलेगा व्यू हिडन ऐप्स का ऑप्शन, ठीक है। इसको गाइस इनेबल कर लेना, इसको इनेबल कर लेना। अब देखिए हमारे फोन में यहाँ पे व्हाट्सएप हमारा बिल्कुल हाइड हो चुका है। अब देखिए उसको यूज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको दो फिंगर लेकर नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड कर देना। स्लाइड करेंगे आपको सेम वही ऑप्शन मिल जाएगा एंटर your privacy password. तो जो आपने हाइड करते समय पासवर्ड को ऐड किया था सेम वही पासवर्ड यहाँ पे ऐड कर देंगे। आपको यहाँ पे जो हाइड एंड ऐप्स का ऑप्शन आएगा, जो एप्लीकेशन आप हाइड किए रहेंगे उसको आप यहाँ से डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। तो अगर आप अपने फोन में किसी भी एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हैं या फिर अनहाइड या फिर हाइड करके यूज करना चाहते हैं, सेम ऐसे सेटिंग करके गाइस कर सकते हैं। गाइस तो मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।